नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आपका इस नई कक्षा में स्वागत है। तो बच्चों, आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे पाठ बारह, जिसका नाम है कौशल की सालगिरह। बच्चों, यह पाठ औ की मात्रा पर आधारित है। तो आइए इस पाठ को पढ़ते हैं। आज मौसम बहुत सुहावना है। दौलत राम जौहरी की कोठी चौराहे के पास है। घर के बाहर बहुत से पौधे लगे हैं। दौलत राम जौहरी का चौदह साल का बेटा है। उसका नाम कौशल है। आज कौशल की सालगिरह है। घर बहुत सजा हुआ है। कौशल की मौसी जौनपुर से आई हैं। वह उसके लिए एक जोड़ा फौजी कपड़े और नौ खिलौने लाई हैं। नौकर ने मौसी के लिए एक बिछौना बिछाया। नौकरानी गौरी ने सबको कचौड़ी और पकौड़ी खिलाई। सबने बड़े शौक से खाया। कुल मिलाकर सौ लोग थे। सबने कौशल को बधाई दी और उपहार भी दिए। खाना खाकर सब अपने अपने घर लौट गए। तो बच्चों, इस पाठ में क्या होता है? एक लड़का है जो जिसका की नाम है कौशल और आज उसका सालगिरह है। सालगिरह मतलब जन्मदिन। तो देखिए, कौशल के घर के पास कैसा मौसम है? बहुत ही सुहावना मौसम है। और दौलत राम जौहरी की जो कोठी है वह चौराहे के पास है। दौलत राम जौहरी जो है कौशल के पिताजी का नाम है और उनकी कोठी मतलब उनका मकान वह चौराहे के पास ही है। और घर के बाहर, उनके घर के बाहर बहुत सारे पौधे लगाए हुए हैं। उन्होंने पौधे लगा रखे हैं बहुत सारे। और जो, जो दौलत राम जौहरी जी का बेटा जो है वह चौदह साल का है, जिसका नाम कौशल है। कितने साल का है उनका बेटा? उनका बेटा चौदह साल का है और उसका नाम है कौशल। तो आज जो है कौशल का जन्मदिन है, मतलब कि सालगिरह है। और उसके जन्मदिन के मौके पर उसका जो घर है वह बहुत ही अच्छे तरीके से सजाया गया है। और कौशल के कई सारे रिश्तेदार आए हुए हैं, उनकी नानी, मौसी, मामी, चाची सभी लोग जो है घर में आए हुए हैं। और उनकी जो मौसी हैं, कौशल की मौसी, वो कहाँ से आई हैं? वो आई हैं जौनपुर से। वह जौनपुर से आई हैं और वह कौशल के लिए कुछ लेकर आई हैं। क्या लेकर आई हैं? वह ले आई हैं उसके लिए एक जोड़े फौजी कपड़ा और नौ खिलौने। वह उसके लिए फौजी वाले कपड़े लेकर के आई हैं और उसके लिए पूरे के पूरे नौ खिलौने लाई हैं। और उसके बाद फिर जो नौकर है, जब मौसी आ जाती हैं, आने के बाद जो नौकर है उसने मौसी के लिए बिछौना बिछाया। उसने जो है मौसी को एक कमरा जो है अलग से तैयार करके दिया। उस कमरे में बिस्तर लगा करके उनको पूरी तरह से दिया गया ताकि वह आराम कर सकें। ठीक है, उसके बाद नौकरानी गौरी, नौकरानी का नाम क्या है? गौरी। गौरी जो है खाना पकाने का काम देखती है और उसने क्या किया है, उसके जन्मदिन के दिन, कौशल के जन्मदिन के दिन गौरी ने कचौड़ी और पकौड़ियाँ बनाई हैं और उसने कचौड़ियाँ और पकौड़ियाँ सभी लोगों को खिलाया। सभी लोग जो हैं बहुत मज़े लेकर के, बहुत शौक से, बहुत आनंद से पकौड़ी खाते हैं। फिर उसके जन्मदिन पर कितने लोग आए होते हैं? काफ़ी सारे लोग आए हैं। कितने लोग हैं? सौ लोग, पूरे के पूरे सौ लोग आए हैं कौशल के जन्मदिन पर। सभी लोगों ने जो है बड़े ही आराम से, बड़े ही मज़े से तरह तरह की पकवान खाए और सभी लोगों ने कौशल को बधाइयाँ दी और अलग-अलग तरह के उपहार भी दिए। आपको भी मिलते हैं ना उपहार जब आपका जन्मदिन होता है। तो इसी तरह से कौशल के जन्मदिन पर उसको उसके रिश्तेदारों ने, उसके मित्रों ने, सभी लोगों ने जो है अलग-अलग उपहार दिए और सभी लोग जो है खाना खा करके अपने-अपने घर को लौट गए, अपने-अपने घर चले गए। तो बच्चों, आप भी बताइए कि आपके जन्मदिन के दिन क्या-क्या होता है। आपके जन्मदिन पर आपकी मम्मी क्या करती हैं, आपके पिताजी आपके लिए क्या करते हैं और आपके जो बाकी रिश्तेदार हैं जैसे कि नानी, मामी, चाची, मौसी, वह सभी लोग आपके लिए क्या-क्या करते हैं और क्या लेकर आते हैं उपहार। आप इस पाठ को अपनी इस किताब में पढ़िए। अब हम आपसे मिलेंगे अगले पाठ में, तब तक के लिए धन्यवाद।